Hello friends, welcome to my YouTube channel SPMATH CLASSES में। तो व्यूअर्स, यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं कि B.Ed करें या Btc। काफ़ी ज़्यादा संख्या में छात्र जो है कि इस बार कंफ्यूज हैं। B.Ed जो है कि प्राथमिक से बाहर हो गया है, इसको लेकर के Btc करें या B.Ed करें, लेकर के काफ़ी ज़्यादा संख्या में छात्र जो है कि कन्फ्यूजन में है कि सर जो है कि हम B.Ed करें इस बार या Btc करें, दोनों में फॉर्म अप्लाई किए हैं और हमको समझ में नहीं आ रहा है कि Btc कर लें या B.Ed कर लें। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कि पहले B.Ed से क्या फ़ायदा होने वाला है और उसके बाद बात करेंगे कि Btc से क्या फ़ायदा होने वाला है। जो छात्र जो है कि B.Ed करना चाह रहे हैं, तो B.Ed करने वाले छात्रों को जो वैकेंसी आती हैं वह थोड़ा ज़्यादा टाइम में आती हैं, अर्थात जो वैकेंसी आती है उसमें नंबर ऑफ सीट्स जो होती हैं वो कम होती हैं B.Ed में। B.Ed में जो आप अगर करते हैं तो इसके लिए आप जो है कि टीजीटी, अगर टीजीटी अगर आप पीजीटी देना चाहेंगे तो उसके लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएशन करना होगा, तब जा कर के आप जो है कि टीजीटी और पीजीटी दोनों में जो है कि B.Ed के साथ दे सकते हैं। और यहाँ पे जो है कि थोड़ा कंपटीशन जो है कि ज़्यादा होता है। और यहीं पे बात करें कि Btc में जो छात्र प्राथमिक विद्यालय के टीचर बनना चाहते हैं तो उनके लिए जो है कि Btc सबसे अच्छा है, क्योंकि जो छात्र प्राथमिक में हैं, प्राथमिक के ही शिक्षक बनना चाहते हैं, उनके लिए जो है कि Btc ही अच्छा होगा, क्योंकि Btc में हमेशा प्रॉपर वैकेंसी जो है कि आती रहती हैं प्राथमिक में। अगर देखा जाए तो यूपी में जो है कि उनहत्तर हज़ार अड़सठ हज़ार वैकेंसी जो है कि पिछली दो वैकेंसी जो है कि Btc में आ गई हैं। लेकिन वहीं से अगर देखा जाए कि B.Ed किए हुए छात्रों को टीजीटी पीजीटी में टीजीटी और पीजीटी का अभी फॉर्म फिलअप करवाया गया है, एक साल तक हो गया, लेकिन उसके अभी एग्जाम डेट का कोई लता पता ही नहीं है। तो यहाँ पे अगर जो छात्र जल्दी नौकरी पाना चाहते हैं तो उनके लिए Btc सही होगा। और जो छात्र जो है कि पीजी में जाना चाहते हैं, छोटे बच्चे को नहीं पढ़ाना चाहते हैं, अर्थात वे टीजीटी और पीजीटी अर्थात कक्षा छः से लेकर के दस तक, और जो छात्र इंटर तक पढ़ाना चाहते हैं उनके लिए पीजीटी, तो उनके लिए जो है कि B.Ed करना अच्छा होगा। और जो छात्र प्राथमिक में टीचर बनना चाहते हैं उनके लिए Btc अच्छा होगा। तो कुछ छात्र का यहाँ पे ये भी कहना है कि सर बी Btc में जो है कि एकेडमिक मेरिट भी होना ज़रूरी है प्राथमिक टीचर के लिए। तो यहाँ पर जिन छात्रों का एकेडमिक मेरिट अच्छा है वे छात्र Btc करेंगे तो प्राइमरी में उनके लिए जो थोड़ा अच्छा हो जाएगा। लेकिन जो छात्र एकेडमिक में गड़बड़ है अगर वो B.Ed करेंगे तो एकेडमिक का कोई प्रभाव उनके मेरिट पे नहीं पड़ता है, जो है कि टीजीटी और पीजीटी एग्जाम में। तो यहाँ पे आप अपना एकेडमिक मेरिट देख करके ही डिसीजन लें। अगर आपकी एकेडमिक मेरिट भी अच्छी है तो आप Btc करिए, अगर आप प्राथमिक विद्यालय के टीचर बनना चाहते हैं। और यहीं पे अगर आप B.Ed कर टीजीटी पीजीटी के टीचर बनना चाहते हैं, कक्षा छः से दस और ग्यारह से बारहवीं क्लास को पढ़ाना चाहते हैं, तो इसके लिए आप B.Ed करिए। B.Ed करेंगे तो इसके लिए आप जो है कि टीजीटी और पीजीटी में जा सकेंगे। और यहाँ पे अगर एक चीज़ और देखा जाए, जो छात्र बीटेक किए हुए हैं, बीटेक किए हुए छात्रों का कॉम्बिनेशन नहीं बनता है, तो वे छात्र B.Ed करेंगे तो लेकिन वे टीजीटी में नहीं दे पाएंगे। बाद में अगर वो किसी सब्जेक्ट से पीजी पीजी कर लेते हैं, एमएससी या एमए कर लेते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग जो है कि वह B.Ed सर्टिफिकेट के द्वारा जो है कि कम्बिनेशन लगा करके जो है दे सकते हैं। वहाँ पे पीजीटी में भाग ले सकते हैं, लेकिन टीजीटी में जो बीटेक के हैं छात्र वे भाग नहीं ले सकते हैं। और यहीं पे प्राथमिक में देखा जाए तो बीटेक के जो छात्र होते हैं प्राथमिक में इसके पहले भी जो वैकेंसियाँ आई थी उसमें भी काफ़ी ज़्यादा संख्या में बीटेक वाले छात्र हुए थे। और आने वाले समय में भी ये माना जाता है कि बीटेक वाले छात्र जो कि प्राथमिक में सेफ हैं और बीटेक वाले छात्र जो कि प्राथमिक के लिए Btc के लिए जो है कि एलिजिबल हैं, Btc करेंगे तो उनको जो है कि यहाँ पे वैकेंसी में देखने को मौका मिलेगा। तो आप सभी छात्र अगर चैनल पर पहली बार आए हुए चैनल पर जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर कोई आपके मन में डाउट हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपके कमेंट्स का रिप्लाई विद इन फाइव मिनट के अंदर दे दिया जाता है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।